श्वेता तिवारी को अपनी शादीशुदा जिंदगी में काफी मुश्किल दौर का सामना करना पड़ा। हालाँकि उन्होंने इन सारी परेशानियों का सामना डटकर किया और उन्होंने हार नहीं मानी। श्वेता का कहना है कि एक वक्त ऐसा भी आया जब वे पूरी तरह से बिखर गई थी। क्या वे फिर में प्यार में पड़ने के लिए तैयार हैं? इस सवाल के जवाब में श्वेता ने बताया, मैं पहले ही अपने बच्चों के साथ प्यार में हूँ और अब मेरे पास किसी और के लिए वक्त नहीं है। अपने बच्चों के साथ प्यार में मैं इस कदर मशगूल हूँ कि मुझे नहीं लगता कि मुझे इसके अलावा किसी और की जरूरत है। श्वेता हाल ही में अपने दूसरे पति अभिनव कोहली से अलग हुई और इस रिश्ते का अनुभव भी उनके लिए ठीक नहीं रहा। बॉलीवुड लाइव डॉट कॉम की रिपोर्ट के मुताबिक श्वेता ने हाल ही में सोशल मीडिया पर ट्रोलिंग को लेकर भी बात की। उन्होंने उन लोगों के बारे में कहा जिन्हें दूसरे की निजी जिंदगी पर फब्तियां कसना अच्छा लगता है। श्वेता ने कहा, ये ऐसे लोग हैं जिनकी जिंदगी में करने को कुछ भी नहीं है और जो लोग वाकई में काम कर रहे हैं उन्हें ट्रोल करने का उनके पास फुर्सत के ढेरों पल हैं। श्वेता खुद को बहादुर नहीं मानती हैं। उन्होंने कहा, हमारे आसपास ऐसी कई सारी महिलाएं हैं जो इस तरह की परेशानियों से जूझ रही हैं। मैं बहादुर नहीं हूँ, मैं बहुत कमजोर हूँ। मैं अपनी परेशानियों से उबरने का प्रयास कर रही हूँ। मैं रोती हूँ, बिखरती हूँ, लेकिन फिर सोचती हूँ कि ये स्वाभाविक है।